अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to another episode of Design Academy. आज जो है वो क्लास नंबर एट है जिसमें हम Paragraph panel को डिस्कस करेंगे और थोड़ा सा टेक्स्ट के साथ प्ले करेंगे कि किस तरीके से आप Paragraph panel के ज़रिए टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। और साथ ही एक flyer के अंदर कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको कैसे एडजस्ट करना है, वो थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी, थोड़ी सी एग्जाम्पल सेट हो जाएगी कि किस तरीके से हम सेटिंग कर सकते हैं टेक्स्ट की। तो चलें जी फिर शुरू करते हैं। सो Paragraph panel को एक्सेस करने के लिए आप विंडो के मेन्यू में जाएं और यहाँ पर हमारे पास टाइप और paragraph. You can also press control alt T. So यहाँ पर Paragraph panel आ चुका है, इसको हम क्लिक और ड्रैग करके यहाँ पर फ़िलहाल रख लेते हैं। अब हम टाइप टूल सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे टी इसका शॉर्टकट है। सबसे पहले जब हम क्लिक करते थे तो पॉइंट टाइप आता था, मतलब लिखते जाते थे लिखते जाते थे, और जब लाइन को ब्रेक करना होता था तो फिर हम उसको एंटर प्रेस करते थे, ठीक है। सो फ़िलहाल मैं कोई भी वर्ड लिखता हूँ जैसे मार्केटिंग सर्विसेज, ठीक है जी, और शिफ्ट का बटन प्रेस करते हुए स्नूकर से पकड़ के मैं ये साइज़ बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है जी। उसके बाद दोबारा हम टाइप टूल सेलेक्ट करेंगे, लेकिन इस बार क्लिक और ड्रैग करके मैं टेक्स्ट लिखूंगा। अब जैसे ही मैंने माउस रिलीज़ किया यानी छोड़ दिया उसका क्लिक, तो हमारे पास डमी टेक्स्ट फिल हो गया। बाय चांस अगर आपसे ये डिलीट हो जाता है तो कर्सर आपने इधर ही रखना है इसका, ठीक है। और यहाँ से टाइप के मेन्यू में जाएंगे और यहाँ पे fill with place holder text आपके पास आएगा, ठीक है, और आपके पास वो डेमो टेक्स्ट आ जाएगा, डमी टेक्स्ट जिसे हम कहते हैं वो आ जाएगा। थोड़ा सा जूम किया है जी मैंने और टेक्स्ट को जो है वो हम कम करते हैं, यहाँ से सेलेक्ट करके कम किया है, बैक स्पेस प्रेस करके या डिलीट का बटन दबा के। अब अब सिलेक्शन टूल से मैंने क्लिक करके इस बॉक्स को हम छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, और इसको भी थोड़ा सा अब जूम करके मैंने सेट कर दिया। चलें जी, ये हमारे पास आ गया टेक्स्ट बॉक्स। अब इसकी जो बाउंड्री एक बनी हुई है इसको हम क्लिक और ड्रैग करके छोटा और बड़ा कर सकते हैं। देखें ऑटोमेटिकली जो आपका टेक्स्ट है वो फ्लो करेगा, राइट। अब यहाँ पर भी आप सेट कर सकते हैं बॉटम से भी कितना टेक्स्ट दिखे, और ये जो रेड जो एक बॉक्स दिख रहा है उसके अंदर प्लस का आइकन है, ये इंडिकेट कर रहा है कि आपका टेक्स्ट ओवरफ्लो हो रहा है, यानी कि और भी टेक्स्ट मौजूद है, आप यहाँ पर क्लिक और ड्रैग करके इसको दिखाएं, राइट। अब हमने कंट्रोल टी मैं प्रेस करता हूँ अगर, तो मेरे पास character panel भी है, उसको भी हम अलहदा ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम फॉन्ट वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं। Let's suppose मैं फॉन्ट सेलेक्ट करता हूँ आउटफिट, ठीक है जी, यहाँ से रेगुलर कर लेता हूँ और इसका भी हम आउटफिट कर लेते हैं और इसको बोल्ड कर लेते हैं, ठीक है जी। और हमने ऑल कैप्स का बताया था मैंने आपको, तो यहाँ से ऑल कैप्स भी कर लिया, प्लस हम इसका साइज़ कम कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखें जी, इसको चलें बंद कर देते हैं ताकि पैराग्राफ के ऊपर ही फोकस रहे। तो सबसे पहले जो ऑप्शंस हैं यहाँ पर अलाइन लेफ्ट, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं डबल क्लिक करके एंटर प्रेस करता हूँ, ठीक है, और ये दो पैराग्राफ्स मैंने इसको चेंज कर दिया। मैंने इसको सिलेक्शन टूल लिया, यहाँ से ये देखें, अगर आप इसकी अलाइनमेंट लेफ़्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर लेफ़्ट और फिर ये सेंटर और ये right. It is just like Microsoft Word, वहाँ पर हम यूज़ करते होते हैं अक्सर अगर पैराग्राफ्स को या टेक्स्ट को लेफ़्ट राइट अलाइन करना है। आप इस ओपन टेक्स्ट को या पॉइंट टेक्स्ट को, पॉइंट टाइप को यहाँ से भी अलाइनमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ से हम पैराग्राफ को भी कर सकते हैं और टेक्स्ट को भी, सिंपल जो हमने लिखा हुआ है उसको भी कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है स्पेशली जो है वो justify with last line alignment. आप जब जैसे ही क्लिक करेंगे ना इसको, ये देखें आपकी ये जो लास्ट लाइंस हैं ये वाली, वो एंड तक आपकी लाइन होगी। यहाँ पे क्लिक करें तो ये देखें ये जिग जैग सा पार्ट आ रहा है, ये देखें, ठीक है ना, ये यहाँ तक है, ये इधर है, ये इधर। सो अगर हम सेलेक्ट करते हैं तो ये जो आपकी लाइंस हैं बिल्कुल बाउंड्री तक आ जाएंगी, ये बॉर्डर तक आ जाएंगी, ठीक है। Same goes with this one, लेकिन अलाइनमेंट जो है वो सेंटर हो जाएगी और यहाँ से राइट हो जाएगी। और ये वाली जो है ऑल लाइंस जस्टिफाई, अगर हम इसको क्लिक करते हैं तो लास्ट लाइन हर वर्ड के दरमियान इतनी स्पेस दे देगा कि एंड तक जो है, बॉर्डर तक जो है उसको इक्वली वो डिवाइड कर देगा, यानी कि उस लाइन को फुल कर देगा, राइट। ओके, 2022 में ये नए ऑप्शंस आए हैं बुलेट्स और नंबर लिस्ट के। पहले वाले वर्जन्स में ये चीज़ अवेलेबल नहीं थी, so which is very good thing. अगर आप कुछ लिख रहे हैं, सर्विसेज लिख रहे हैं या कुछ भी जिसको आपने बुलेट्स और नंबरिंग करनी है तो यहाँ पर ये सर्विस अवेलेबल है। सो मुझे पर्सनली ये वाले तीन पसंद है। जब आप पैराग्राफ, flyer, brochures या कोई चीज़ ऐसी डिज़ाइन कर रहे हैं तो इसमें ये चीज़ आ, मुझे मैं अक्सर यूज़ करता हूँ ताकि मेरी जो लाइंस हैं वो बराबर हैं और लास्ट लाइन जो है वो जहाँ तक है वहीं तक रहे। सो लेट्स सपोज मैंने इनको बुलेट्स ऐड करना है तो मैं ये क्लिक करूँगा, ये देखें जितनी आपने एंटर प्रेस किए होंगे उतने बुलेट्स वो आपको यहाँ पे दे देगा। सो मैं डबल क्लिक करके यहाँ पर कर्सर करता हूँ और ये बुलेट ऑफ कर देता हूँ ताकि वो वाला बुलेट ऑफ हो जाए। सो लेट्स सपोज मैं एंटर प्रेस करता हूँ, ये देखिए ऑटोमेटिकली हमारा जो है वो नेक्स्ट बुलेट आ जाता है। So number one, for example service number one, service two, service three, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप बुलेट्स नहीं यूज़ करना चाहते तो यहाँ पर हमारे पास नंबर्स मौजूद हैं, plus we have different styles, dashes add करने हैं आपने, और ये एम्प्टी सा सर्कल ऐड करना है, ठीक है, और ये हमारे पास बॉक्स ऐड करना है। तो डिफरेंट स्टाइल इसी तरीके से यहाँ पर भी हमारे पास डिफरेंट स्टाइल्स मौजूद हैं। रोमन में भी हैं, ए बी सी भी है, और वन टू की डिफरेंट स्टाइल्स हैं, यानी गिनती के, एंड सो ऑन, ठीक है। यहाँ पर हम अपनी सेटिंग भी कर सकते हैं। We can also change the levels as well. हम बुलेट्स और ये नंबर्स दोनों एडिट कर सकते हैं, अलाइनमेंट और इंडेक्स, और इसके अलावा फर्स्ट लाइन का इंडेंट जो है वो इंडेंट सॉरी चेंज कर सकते हैं। ये देखें इंडेंट जो है बेसिकली इधर से लेकर इधर तक स्पेसिंग है, इसी तरह माइनस में आपने करना है तो ये देखें ये ये वाले इनके दरमियान जो स्पेसिंग आ जाएगी, ठीक है जी। ये लेफ्ट इंडेंट और ये फर्स्ट लाइन में, तो ये हमारे पास बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। और इस तरीके से आप इसको सेंटर में करना है, राइट में करना है, इन चीज़ों को तो हमारे पास यहाँ पर ऑप्शंस मौजूद हैं, आप इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। मज़ीद आप खुद चेक करेंगे तो ज़्यादा मज़ा और ज़्यादा एक्सपीरियंस बढ़ता है बंदे का, ठीक है जी। ओके, सो मैं इसके बुलेट्स ऑफ कर रहा हूँ फ़िलहाल, और ये हमारे पास जो ऑप्शंस हैं इसको इंडेंट कहते हैं। इंडेंट बेसिकली आपके जो पैराग्राफ सेलेक्ट है, यो जिसके ऊपर आपने क्लिक किया, यहाँ से लेकर यहाँ तक इस वक्त हम पैराग्राफ को प्रेजेंट कर रहे हैं, तो इसको सेलेक्ट करके हम जब स्पेस बढ़ाएंगे तो ये पूरा पैराग्राफ उठ रहा है, जबकि नीचे वाला नहीं हो रहा। नीचे वाला हम वैसे बुलेट ऑफ कर देते हैं ताकि, ताकि आपको आइडिया हो जाए, ठीक है। अच्छा, ये हमारे पास राइट साइड से, मतलब इधर से स्टार्ट हुआ था लेफ्ट साइड से, अब ये राइट साइड से हो जाएगा। तो ये देखें मैं इसको बढ़ा रहा हूँ, जस्ट क्लिक करके रखा हुआ है, वैल्यू बढ़ रही है, और आप खुद भी वैल्यूज़ पुट कर सकते हैं, ठीक है, जो जो भी आपको यहाँ पर सही लगे। मैं ज़ीरो कर रहा हूँ दोबारा। ओके, ये जो है फर्स्ट लाइन करता है, मतलब आपने पहली लाइन के दरमियान कोई फासला देना है तो मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर, और ये आपकी जो पहली लाइन है, बुक लिख रहे हैं या कोई पैराग्राफ या कोई फ्लायर स्टार्ट करें, कुछ भी लिख रहे हैं जो टेक्स्ट बेस्ड है, वो हम यहाँ पर लाइन की स्पेस दे सकते हैं। सो, अब नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो है स्पेस बिफोर पैराग्राफ और space after paragraph. So space, ये आपका जो पैराग्राफ है इससे पहले जो स्पेस है उसको अगर हम बढ़ाना चाहें तो यहाँ पे क्लिक और ड्रैग करके हम उस स्पेस को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और अगर आप इसके नीचे करना चाह रहे हैं, जैसे इसके नीचे था, तो फिर हम क्लिक और ड्रैग करेंगे तो ये इस पैराग्राफ के नीचे आएगा, ठीक है। तो ये अगर इसके ऊपर की तरफ से स्पेसिंग गई है और इसके नीचे की तरफ से गई है, इसी तरीके से आप यहाँ पर क्लिक करें, मैं इसकी बढ़ा यहाँ पर बढ़ा रहा हूँ नीचे की तरफ से स्पेसिंग, तो ये देखें, ठीक है। सो ये आपके पैराग्राफ्स के दरमियान जो स्पेसिंग है उसको बढ़ाने के लिए और कम करने के लिए यहाँ पर ऑप्शंस मौजूद हैं। सो मैं यहाँ पर इसको दोबारा ज़ीरो कर रहा हूँ और इसको भी यहाँ पर रख के ज़ीरो। या पैराग्राफ्स बंद कैसे रहे हैं कि आप जब टेक्स्ट बॉक्स के अंदर कोई लाइन लिख रहे हैं, I am राइटिंग अ लाइन और एंटर प्रेस कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका एक पैराग्राफ बन जाता है, ठीक है। अब देखें यहाँ पर मैं बढ़ा रहा हूँ स्पेस, तो क्लिक करें, इसके अबव जो स्पेस थी वो पढ़ना शुरू होगी, ठीक है रे। तो होपफुली ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। नहीं जी, नेक्स्ट हमारे पास हाइफनेट का ऑप्शन है। हाइफनेट अगर मैं आपको दिखाऊं थोड़ा जूम करके तो देयर इज़ अ स्पेस, इसको कहते हैं। सम टाइम होता है लाइक बचपन में जब हम आ, एक लॉन्ग वर्ड लिख लेते थे स्कूल जाके, अम्ब्रेला लिख रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो आगे वो जो है वो ख़त्म हो गया पेपर, तो मैडम कहती थी या हमारे जो सर कहते थे कि आप आधा लफ्ज़ लिखो, आगे डैश डाल दो, बाकी अगली लाइन में लिख दो। <laughs> ये वो वाला कॉन्सेप्ट है। तो अगर आप हाइफनेट ऑफ करना चाहते हो तो यहाँ पे देखें ये पूरा वर्ड आपका नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर आपने अगर ऑन किया हुआ है तो ये आधा वर्ड इधर है, रिमेनिंग वन जो है वो इस तरफ है। और क्लास की एंडिंग पे मैंने कहा आपको बता दें, गाइड कर दूं कि किस तरीके से आप अपने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं using character panel and paragraph. हल्की फुल्की एग्जांपल्स हम करते रहेंगे साथ साथ ताकि आपको आइडिया हो जाए। सो, एक फ्लायर है मेरे पास, जैसे ये एक फ्लायर है, यहाँ पर एक इमेज प्लेस करनी है बेसिकली, और वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इमेजेस का यूज़ कर सकते हैं। सो, ये मेरे पास एक हेडिंग है द बेस्ट मार्केटिंग सर्विसेज, और नीचे जो है वो हमारे पास कोई भी डमी टेक्स्ट है, यानी कि कंपनी की तरफ से फॉर एग्जांपल टेक्स्ट है। मैं कंट्रोल टी प्रेस कर रहा हूँ कीबोर्ड से, एंड देन हमारे पास जो है यहाँ पर ये टेक्स्ट आ गया, character panel आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले इसको सेलेक्ट करता हूँ और कोई भी फॉन्ट जो, जैसे मैं आउटफिट आजकल यूज़ कर रहा हूँ तो मैं ये वाला आउटफिट यूज़ कर रहा हूँ फॉन्ट, ठीक है। ऑल कैप्स करते हैं, द बेस्ट को एक लाइन में, मार्केटिंग को दूसरी लाइन में और सर्विसेज को तीसरी लाइन में करते हैं, ठीक है। और इसको यहाँ पर प्लेस कर देते हैं, इसको थोड़ा नीचे करते हैं। ये जो है हमारा पैराग्राफ में यानी टेक्स्ट एरिया में है, ठीक है, एरिया टाइप है या टेक्स्ट बॉक्स है, और ये हमारा ओपन टेक्स्ट, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करूँगा और इधर से भी बड़ा कर सकते हैं, इधर से लाइन कम करेंगे, ठीक है। ये देखें इसको हम थोड़ा सा कम करते हैं। द बेस्ट को यहाँ से जो है चलें लाइट करते हैं, थोड़ी सी वैरायटी ऐड कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पर हमारे पास ये मार्केटिंग सर्विसेज हैं, ठीक है। बड़ा ज़बरदस्त लग रहा है। अब अब मैं चाह रहा हूँ कि जो मेरा टेक्स्ट है वो 12 की बजाय 21 पॉइंट्स का हो जाए या 18 पॉइंट का हो जाए। अब ये जो रेड मैंने आपको बॉक्स बताया था ये ओवरफ्लो का दे रहा है कि टेक्स्ट यहाँ पर है लेकिन हिडन है। सो आप इसको क्लिक और ड्रैग करके मैं इसके बराबर ले आता हूँ अपने टेक्स्ट के, और यहाँ से मैं रिवील करवाता हूँ बाकी जो रिमेनिंग टेक्स्ट है, ठीक है। अगर हम गौर करें यहाँ पर, ठीक है, तो ये हमारा जो टेक्स्ट है बेसिकली ये एक जिग जैग इसकी एंडिंग हो रही है हर तरफ से, ठीक है। सो मैं इस चीज़ को कंट्रोल करना चाह रहा हूँ, तो यहाँ से क्लिक करते हैं, Paragraph panel पे चलते हैं, ये वाला ऑप्शन यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। जैसे लाइंस बिल्कुल बराबर हो गई हैं और सिमेट्री हो गई, तो बड़ा ज़बरदस्त फील आ रही। अब जो है हाइफनेट हुआ हुआ जगह जगह डैशेज़ हैं, उसको हम क्लिक करके सेटिंग कर देते हैं। देखें कितना ज़बरदस्त आपका जो है टेक्स्ट की फॉर्मेट फॉर्मेशन होगी, ठीक है। सो अब जो है ना वो मज़ेदार फील दे रहा है आपके टेक्स्ट को, यानी कि उससे पहले जो हमने टेक्स्ट लिखा था वो कितना अजीब सा लग रहा था, और by applying some setting from character panel and paragraph अब कितना सिमेट्रिकल और बड़ा खूबसूरत किस्म की वो उसकी लुक बन गई है आपके टेक्स्ट की। ये देखें आप, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये हमारी एक नॉर्मल सी थी, मतलब आप फॉन्ट भी बड़ा है, टेक्स्ट भी सेटिंग वही चीज़ है, यानी टेक्स्ट भी हमने ऐड किया हुआ पैराग्राफ में और फॉन्ट का साइज़ भी बड़ा किया हुआ है, लेकिन बाय अप्लाइंग सम प्रॉपर्टीज़ देखें कितनी ज़बरदस्त लुक बन जाती है। Same goes with other things. मसलन आपने सर्विसेज देनी, जैसे ये डिजिटल मार्केटिंग है, सो इसका भी फॉन्ट हम आउटफिट ही करते हैं और बोल्ड कर लेते हैं, ऑल कैप्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक आइकन ऐड है और यहाँ पर हमारे पास एक टेक्स्ट है, इसको भी मैं क्लिक और ड्रैग करके थोड़ा सा आगे तक ले जाता हूँ, ठीक है। और फॉन्ट का साइज़ 18 तक या 14 तक कर लेते हैं, क्योंकि ये पॉइंट्स हैं, लाइक आप कह सकते हैं कि सर्विसेज को हम डिस्क्राइब कर रहे हैं। इसी तरीके से यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा just to have the last line, और यहाँ से हाइफनेट कर देते हैं जी, एंड देन हम क्या करते हैं, इसकी कॉपी लेते हैं, ऑल्ट का बटन प्रेस किया है, कंट्रोल डी। अब सिर्फ आपने टाइटल चेंज करने हैं, आइकन्स, टेक्स्ट और जो भी आपने टाइटल चेंज करना है, और इजीली आपका ना बड़ा ज़बरदस्त सा एक आ, काम हो जाता है जब आप फ्लायर्स बना रहे होते हैं या brochure बना रहे हो, बजाय आप दोबारा हर चीज़ की फॉर्मेटिंग करें, आप एक सेट कर लेते हैं, then you can copy and paste, ठीक है जी। ओके जी, ये देखें कितना ज़बरदस्त फील आ रही है अब हमारे फ्लायर के अंदर, और बड़ा मज़े का काम हो गया। तो ये थी जी आज की क्लास जिसमें हमने Paragraph panel को डिस्कस किया, और उम्मीद करता हूँ काफ़ी हद तक आपको समझ आ गई होगी कि किस तरीके से हम टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, स्पेशली इन पैराग्राफ्स या ज़्यादा सारा टेक्स्ट हो जो फ्लायर्स, ब्रोशर्स वगैरह में आपने यूज़ करना हो तो उसको किस तरीके से आप खूबसूरत बना सकते हैं, तरतीब लगा सकते हैं एंड सो ऑन। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में जिसमें हम एरिया टाइप टूल को डिस्कस करेंगे और छोटी सी क्लास होगी। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।